दोस्तों, अगर आप एक ब्लॉग क्रिएट किए हैं तो आप उस पर पोस्ट ज़रूर करते होंगे और जब आप अपने ब्लॉग पे पोस्ट करते हैं तो article तो ज़रूर लिखते होंगे। जब आप article लिखते हैं तो आपको एक एक वर्ड ध्यान में रखकर और टाइप करना पड़ता है। चाहे तो आप अपने लैपटॉप से टाइप करें या फिर mobile या फिर अपना कंप्यूटर पे टाइप करते होंगे, एक एक वर्ड को ध्यान में रख करके और टाइप करना पड़ता होगा। आप एक बार ज़रूर कभी ना कभी सोचे होंगे कि यार ऐसा कोई ऐप नहीं है, ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे लिखने का स्पीड बढ़ा सके, फास्ट हम अपने ब्लॉग पे पोस्ट कर सकते हैं। दोस्तों है, हम इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे और यहाँ पे आप स्पीड बढ़ा सकते हैं टाइप करने का, जैसे आप बोल करके भी टाइप करवा सकते हैं, चाहे तो अपने कंप्यूटर में भी ऐसा सिस्टम लगा सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम बताने वाले हैं mobile से कि आप mobile से कैसे बोल करके टाइप करेंगे अपने ब्लॉग पोस्ट लिखने के लिए, article लिखने के लिए इसे कैसे यूज करेंगे। यहाँ पे इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ब्लॉग से रिलेटेड आपको वीडियो मिलता रहे टाइम पे, जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। इसके लिए तो सबसे पहले अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको Blogger लिख करके सर्च करना है। Blogger लिखकर सर्च करेंगे, इस ऐप को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। यह ऐप गूगल की तरफ से प्रोवाइड किया गया है अपने ब्लॉग को मैनेज करने के लिए और इसमें लॉगिन करके अपना ब्लॉग मैनेज कर सकते हैं, अपने ब्लॉग पे article लिख सकते हैं, पब्लिश भी इसके द्वारा कर सकते हैं। सिंपली दोबारा यहाँ सर्च आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे गूगल कीबोर्ड लिख करके सर्च करना है। इस ऐप को भी आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है ताकि अगर आपका ब्लॉग हिंदी से, इंग्लिश से अदर कोई लैंग्वेज में होगा, हिंदी या फिर किसी भी लैंग्वेज में होगा, तो आपको ट्रांसलेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिक आप बोलते जाएंगे और ये ट्रांसलेट करके अदर लैंग्वेज में ये टाइप करता जाएगा। इसके लिए आपको इस ऐप को भी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। दोबारा होम पे क्लिक करेंगे और blogger app को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा आपके फ़ोन पे। यहाँ पे आपको ध्यान देना है, उसी मेल आईडी से लॉगिन करना है जिससे आपका ब्लॉग क्रिएट है, जिससे आप ब्लॉग चला रहे हैं। नहीं तो अगर दूसरा मेल आईडी सिलेक्ट करते हैं तो आप ब्लॉग को मैनेज नहीं कर पाएंगे, उस पर article नहीं लिख पाएंगे। मैं यहाँ से अपना मेल आईडी सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं लॉगिन हो जाता हूँ। आप यहाँ पे देख पाएंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमने पहले से ये सारे जो पोस्ट है हमने पहले से इस पे पब्लिश कर चुके हैं, इसलिए ये सारे पोस्ट दिखाई दे रहे हैं। आपके फ़ोन में आपके ब्लॉग पे आपने जैसे जो पहले पोस्ट किया होगा पब्लिश, वो सारे पोस्ट आपके फ़ोन पे दिखाई देगा आपके डिस्प्ले पे। फिर आप यहाँ पे कुछ सेटिंग भी यहाँ से कर सकते हैं, जैसे अपना लोगो पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको मिल जाता है व्यू your blog. इस पे अगर क्लिक करते हैं तो आपका ब्लॉग पेज ओपन हो जाता है। इसके नीचे सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप यहाँ पे देख पाएंगे डिस्प्ले नाम चेंज कर सकते हैं, दोबारा दूसरा है ब्लॉग नाम चेंज कर सकते हैं, तीसरा है ब्लॉग यूआरएल, अपना ब्लॉग का एड्रेस भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके नीचे है कमेंट और यहाँ पे मिल जाता है नोटिफिकेशन, आप चाहे तो इसे ऑन ऑफ भी यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से मैं हो जाता हूँ बैक और यहाँ पे आपको एक मिल जाता है ड्रैग। अगर आपका कोई article पब्लिश नहीं है, आप article लिखते हैं और पब्लिश नहीं करते हैं तो इसमें आकर के सेव हो जाएगा और यहाँ से आप दोबारा उसे एडिट कर पाएंगे। यहाँ से मैं पब्लिश पे क्लिक करता हूँ और अब, अब मैं आपको बता देता हूँ अगर आप नया article लिखना चाहते हैं वो कैसे लिखेंगे। यहाँ पे आप सिंपली पेंसिल आइकन पे क्लिक करेंगे, ऊपर आपको मिल जाएगा टाइटल का ऑप्शन। टाइटल में अपना article का टाइटल डाल देंगे, जैसे मैं यहाँ पे Blogger डाल देता हूँ। और यहाँ पे अपना article लिखने के लिए नीचे स्टार्ट क्रिएटिंग your post का ऑप्शन मिल जाता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे अपना article लिखेंगे, जो भी आप लिखना चाहते हैं, जिस बारे में अपना article लिखना चाहते हैं वो यहाँ पे लिखेंगे। अब आपको बोल कर से टाइप करवाना है। सिंपली यहाँ पे आप देख पाएंगे माइक आइकन मिल जाता है, माइक आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप बोलते जाएंगे, ऑटोमेटिक यहाँ पे टाइप करता जाएगा। यहाँ पे मेरे फ़ोन में रिकॉर्डिंग चल रहा है इसलिए ये काम नहीं करेगा, आपके फ़ोन में डेफिनेटली काम करेगा। सिंपली मैं यहाँ से ओके करता हूँ। ओके करने के बाद अगर आपका ब्लॉग दूसरे लैंग्वेज में है, इंग्लिश से दूसरे लैंग्वेज में है, सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको गूगल ट्रांसलेट का आइकन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पे आप वो लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे जिसमें आप बोलेंगे और इसके बाद यहाँ पे वो लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे जिसमें आप टाइप करवाना चाहते हैं, उस वो वाला लैंग्वेज यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे। जैसे मेरे में हिंदी पहले से सिलेक्ट है, हम हिंदी ही रहने देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लिखेंगे, आप चाहे तो यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ how to create a free blog. आप यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे लिख दिया है हिंदी में फ्री ब्लॉग कैसे बनाएं। अब अगर हम यहाँ पे इंग्लिश में लिखते हैं, जैसे इंग्लिश वर्ड में लिखते हैं हिंदी, तो वो भी यहाँ पे लिख देगा। जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि ब्लॉग कैसे बनाएं, ब्लॉग, ब्लॉग कैसे बनाएं, यही होता है ना, ब्लॉग कैसे बनाएं। आप यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे हिंदी में लिख दिया ब्लॉग कैसे बनाएं। हमने यहाँ पे इंग्लिश वर्ड में लिखा और ऊपर हिंदी वर्ड में ये बना दिया है ऑटोमेटिक। यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे जो भी आप लैंग्वेज सिलेक्ट करना चाहते हैं और सिलेक्ट करके और यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, या फिर अगर आप बोलना चाहते हैं, हम बोल कर ही ज़्यादातर टाइप करते हैं अपने ब्लॉग पे और अपने ब्लॉग पे पब्लिश करते हैं। सिंपली मैं ऐसे ही करता हूँ, यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ और जो अपना लैंग्वेज है वो सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से माइक आइकन पे क्लिक करता हूँ और बोलते जाता हूँ, ऑटोमेटिक यहाँ पे टाइप होता जाता है। और जो भी थोड़ा बहुत दस परसेंट पाँच परसेंट रॉन्ग होता है वो बाद में सुधारना पड़ेगा, आपको भी सुधारना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ आप जो भी बोलते जाएंगे वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो, मतलब नब्बे पंचानवे परसेंट आपका करेक्ट होगा और पाँच परसेंट रॉन्ग होता है, उसको आपको सुधारना पड़ेगा। सिंपली आप देख पाएंगे यहाँ पे हमने लिख दिया है ब्लॉग कैसे बनाएं, ये हमने लिख दिया है। इसको मैं कर देता हूँ बैक। बैक करने के बाद यहाँ पे अब मैं कुछ टूल के बारे में बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं कर देता हूँ how to create a blog. जैसे मैं यहाँ पे एक बार और यहाँ पे इंग्लिश में लिख देता हूँ ताकि आपको यहाँ पे समझ में आए। इंग्लिश में हमने लिख दिया है। अब इसको अगर बोल्ड करना चाहते हैं, जैसे इतना हमने सेलेक्ट किया और इसे बोल्ड करेंगे, यहाँ से आप बोल्ड भी कर सकते हैं। ये सारे टूल को आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। ज़्यादा कुछ यहाँ पे टूल नहीं दिया गया है जैसे क्रोम में दिया जाता है, इस ऐप में ज़्यादा कुल टूल्स नहीं है। ये सारे को तीन चार जो टूल है ये सारे को आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। अगर आप लिंक करना चाहते हैं हाइपर लिंक, इसके लिए सबसे पहले अपना लिंक कॉपी करेंगे। जैसे मैं चलता हूँ यहाँ पे यूट्यूब में और यहाँ पे अपने ब्लॉग का जो ये है क्या बोलते हैं प्लेलिस्ट है, उसका लिंक कॉपी करूँगा और वहाँ पे हाइपर लिंक करूँगा। आपको दिखा देता हूँ कि आपको हाइपर लिंक कैसे करना है। सिंपली यहाँ से प्लेलिस्ट ओपन करूँगा, how to create a blog open किया और यहाँ शेयर पे क्लिक करेंगे, फिर कॉपी लिंक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जितना भी वर्ड आप हाइपर लिंक करना चाहते हैं, जितना वर्ड में आप हाइपर, हाइपर लिंक करना चाहते हैं उतना सिलेक्ट करेंगे। जैसे मैं पूरा यहाँ से यहाँ तक कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आप लिंक आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप अपना लिंक पेस्ट कर देंगे। लिंक पेस्ट करने के बाद यहाँ पे ऐड लिंक पे क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पे देख पाएंगे हाइपर लिंक हो चुका है। अब ये जब हम पब्लिश करेंगे तो डायरेक्ट इस पे क्लिक करने के बाद कोई भी बंदा होगा वो चला जाएगा यूट्यूब पे, यूट्यूब के प्लेलिस्ट पे। अब यहाँ पे अगर आप इमेज लाना चाहते हैं उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे इमेज आइकन पे क्लिक करना है। इमेज आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं कर देता हूँ अलाउ और यहाँ से अपना इमेज सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आप इमेज सेलेक्ट करना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ से एक इमेज ले लेता हूँ कोई सा भी आपको दिखाने के लिए। आप यहाँ पे देख पाएंगे इमेज आ चुका है। ऐसे करके अपने article में यहाँ पे इमेज भी अपलोड कर सकते हैं इस ऐप के द्वारा और लिखने का फास्ट का तरीका बढ़ा सकते हैं। जैसे हमने बताया यहाँ पे माइक आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप बोलेंगे और जो भी आप बोलेंगे ऑटोमेटिक यहाँ पे टाइप होता जाएगा। मेरे फ़ोन में नहीं हो रहा है क्योंकि हमने रिकॉर्डिंग कर रहे हैं इसलिए नहीं हो पा रहा है। अब इसको पब्लिश करने के लिए सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लेबल सेलेक्ट करेंगे, जो भी आप लेबल देना चाहते हैं। मैं यहाँ पे ब्लॉग डाल देता हूँ, आप जो भी देना चाहते हैं यहाँ पे आप डाल सकते हैं। इसके बाद अब इसको यहाँ से पब्लिश भी कर सकते हैं। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे, दोबारा पब्लिश पे क्लिक करेंगे, ये article पब्लिश हो जाएगा। अगर आप ड्राइव में सेव करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे बैक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको सेव का आइकन मिल जाएगा। सिंपली आप सेव पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे ड्राइव में यहाँ पे सेव हो चुका है, आप यहाँ पे देख पाएंगे।
दोबारा इसे एडिट करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, दोबारा इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से जो भी आप चाहे दोबारा एडिट भी कर सकते हैं। जो भी आप यहाँ से एडिट करना चाहते हैं, जब आप जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसको पब्लिश करने के लिए सिंपली यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और सिंपली फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से पब्लिश पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे पब्लिश होना स्टार्ट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख पाएंगे पब्लिश भी हो चुका है। अब यहाँ पे मैं व्यू ब्लॉक करके और दिखता हूँ कि मेरा जो मैंने जो article पब्लिश किया है वो पब्लिश हुआ है या नहीं हुआ है। मैंने जो अपना हाइपर लिंक डाला हुआ था अपने प्लेलिस्ट का, वो काम कर भी रहा है या फिर वो काम नहीं कर रहा है, वो मैं यहाँ पे एक बार ट्राई कर लेता हूँ। आप यहाँ पे देख पाएंगे पेज पब्लिश हो चुका है और यहाँ पर भी आप देख पाएंगे ब्लॉगर हमने टाइटल डाला हुआ था और यहाँ पे आ चुका है। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद मेरा जो पोस्ट था वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे हाइपर लिंक भी हो चुका है। इस लिंक पे कोई भी बंदा अगर क्लिक करता है डायरेक्ट यूट्यूब चैनल ओपन हो जाएगा, यूट्यूब का प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर भी देख पाएंगे यूट्यूब का प्लेलिस्ट ओपन हो चुका है। तो दोस्तों ऐसे करके और इसमें आप article लिखने का तरीका चेंज कर सकते हैं और फास्ट अपना article यहाँ पे लिख सकते हैं। अब अगर आप यहाँ से कोई article डिलीट करना चाहते हो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, नीचे मिल जाएगा डिलीट the post, इस पर क्लिक करेंगे, नीचे भी आपको मिल जाएगा डिलीट the post, इस पर क्लिक करेंगे और आपका article डिलीट हो जाएगा। जो भी आप यहाँ से डिलीट करना चाहते हो वो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप दूसरा, अगर आप इस मेल आईडी से दूसरा भी ब्लॉग क्रिएट किए हुए हैं तो आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और जितना भी आप ब्लॉग क्रिएट किए होंगे इस मेल आईडी से वो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, उस पर article लिख सकते हैं। दोस्तों ये था ब्लॉगर का ऐप और इसमें इतना ही है और ज़्यादा टूल इसमें नहीं दिया गया है। अगर आपको ज़्यादा टूल चाहिए तो आपको ऑनलाइन ही करना पड़ेगा। इसमें हमने बताया कि आप ऑनलाइन मतलब बोल कर टाइप कैसे करवाएंगे और अपना जो article लिखने का तरीका है वो चेंज कैसे करेंगे, फास्ट article कैसे लिखेंगे अपने ब्लॉग पे पोस्ट करने के लिए। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और चैनल को, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि हमें भी थोड़ा हेल्प मिले और आपको अच्छे से अच्छे वीडियो बनाकर और अपलोड करें।